इनके लब रंगी की निठाबरें थी के जिसने आपको तीसरा सुवाल था बहुत इंपोर्टेंट भी था क्यों होता यह है कि जब भड़ी के अंदर चार बच कर 57 मिनट हो रहे होते हैं तो लोग कोई टाइम पूछता है तो उससे टाइम पांच बजे हैं इस तरह बोल दिया जाता है इसी तरह सामने वाले time कुछता है कि कितना time हुआ है और चार उनसट हुआ है तो इसको हम पांच बताते हैं तो ऐसी सूरत में यह धोका देने वाली बात या गुनह वाली बात इस सूरत में नहीं पाई जाएगी क्यों कि यह खलत time बताना, या एकाद मिनिट का आगे पीछे अंदाज़ा बताना या तक्रीबन कह कर बताना То इस میں होता है सामने वाले तो दोका देना मकसूद नहीं होता, और ज्चू्ट जैसे उसको कहते हैं कि जब कोई बात ऐसी हो कि जिस यहां तक के खुद टाइम जानने वाला भी इस बात की आगा होता है कि 5 की मुराद यह है कि अगर 469 भी होते हैं तो 5 ही कहा जाता है इसी तरह अगर मानने लो जादा टाइम में फर्क नहीं है यह आद मिन्ट का ही फर्क है तो सुई घड़ी की इस तरह से होती है कि बिल्कुल बारा नंबर के करीब होती है तो वहां पांच बोल दिया जाता है और अगर टाइम में अतना फरक है जैसे चार बज़के 45 मिनिट होए हैं किसी ने टाइम पूछा तो आपने कहा कि पांच बज़के तो फिर यह जूट है क्योंकि इससे सामने वाले को पांच बजने का होमान होगा और आपकी बात को वह सच्चा तसवर कर रहा होगा जो के जूट की थारिफ में और इसी तरीके से उन्हा की सूरत यह जूट यह धोके की सूरत इसमें नहीं पाई जाएगी दिल में नियद भी यह नहीं थी लेकिन इसमें यह कि तक्रीबन का लव्ज भी बोल देना चाहिए अगर एक्कुरेट टाइम नहीं है मसलने यह कि चार बचके 69 मिनिट का टाइम है किसी ने टाइम पच पन मिनट हा तो इसलिए 49 start में बोलने में कोई दिक्कत variety रे değtechnic ऑनल जाओ है दो चार बचकर 55 मिनट ही बता ऑपैं और अधे 1 मिनट के फरक में जो है अगर पांच बजे किसी ने बोल दिया कि पांच बजर्ट हें तो वो गुना की सूर॥ नहीं है पत्थर ने असल आले पुरनवार बनाया